मैंने parts of speech video lecture में आपको विशेषण के बारे में समझाया था और कुछ एग्जाम्पल्स भी दिए थे। आज हम adjectives के बारे में थोड़ा डिटेल में जानेंगे। सबसे पहले तो आप इसकी डेफिनेशन को याद कर लीजिए। विशेषण वो शब्द या शब्दों का समूह उपवाक्य होते हैं जो किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं या फिर उस संज्ञा या सर्वनाम के बारे में कुछ अतिरिक्त सूचना देते हैं। हम कह सकते हैं कि adjectives are the words और the clauses that show the quality of noun और प्रोनाउन और provide some additional information about them. Example के तौर पे देखिए, सबसे पहला एग्जाम्पल है राम बहादुर है। राम इज ब्रेव। जब हम कहते हैं ब्रेव तो हम किसके बारे में कह रहे हैं कि वो बहादुर है? हम राम के बारे में कह रहे हैं, राम की क्वालिटी के बारे में बता रहे हैं, राम के बारे में कुछ अतिरिक्त सूचना दे रहे हैं। क्वालिटी का मतलब ये नहीं होता है कि आप हमेशा उसके बारे में कुछ अच्छी बात ही करें। हो सकता है आप कुछ ऐसी बात भी करें जो राम के लिए नेगेटिव हो, लेकिन फिर भी चूंकि वो राम की क्वालिटी है, चाहे वो अच्छी है चाहे वो बुरी है। राम बहादुर है की जगह मैं कह सकता था राम कायर है, कॉवर्ड। तो यहां पर भले ही कॉवर्ड अपने आप में एक नेगेटिव वर्ड है राम के लिए, लेकिन फिर भी चूंकि वो राम की क्वालिटी है इसलिए वो भी अपने आप में एक adjective है। तो देखिए होता क्या है कि जब हम कहते हैं ब्रेव तो हम राम के बारे में कह रहे हैं। राम चूंकि एक नाम है, एक व्यक्ति का नाम है, ये एक संज्ञा है, तो संज्ञा के बारे में कुछ अतिरिक्त सूचना देने वाला वर्ड ब्रेव एक adjective है। ये बात parts of speech video lecture में मैंने आपको बताई थी, पर हम यहां पर थोड़ा दोहरा रहे हैं ताकि थोड़ा सा रिवीजन हो सके। देखिए दूसरा एग्जाम्पल है वह चालाक थी, she was clever. चालाक होना किसकी विशेषता है, किसके बारे में बताया गया है, किसके बारे में अतिरिक्त सूचना दी गई है, उसके बारे में। वह, वह एक लड़की है। क्योंकि शी एक प्रोनाउन है जो कि हम प्रोनाउन चैप्टर में भी पढ़ चुके हैं और parts of speech में भी पढ़ चुके हैं। चूंकि एक प्रोनाउन है तो इसकी विशेषता बताने वाला शब्द क्लेवर यानी चालाक एक विशेषण है, एक adjective है। इसी तरह से देखिए एक सेंटेंस और देखते हैं, मेरे पास कई पेंसिलें हैं, या हम कहें मेरे पास कुछ पेंसिलें हैं। यहां पर जब आप कई या कुछ, जब ये वर्ड आप यूज करते हैं तो आप पेंसिलों के बारे में कुछ अतिरिक्त सूचना देते हैं। अगर आप कहते हैं कई पेंसिलें हैं तो पता लगता है कि पेंसिलें कई हैं, उनकी मात्रा कई है।
और जब आप कहते हैं कुछ पेंसिलें हैं, यानी आपके पास बहुत कम पेंसिलें हैं, कम हैं, कुछ हैं, थोड़ी हैं, तो many and few, these words give you additional information about pencils. So these words are adjectives. क्योंकि पेंसिल क्या है, अपने आप में एक नाउन है, संज्ञा है। तो संज्ञा के बारे में अतिरिक्त सूचना देने वाले ये दोनों वर्ड क्या हैं, adjective हैं। इसी तरह से एक सेंटेंस लेते हैं, अमन मेरा भाई है जो तुम्हारे साथ खेलता है। अब देखिए इस सेंटेंस में अमन मेरा भाई है, उसकी किसी क्वालिटी के बारे में बताया नहीं, लेकिन फिर आगे अगर आप सेंटेंस देखें जो तुम्हारे साथ खेलता है, हु प्लेज विद यू, ये पूरा का पूरा क्लॉज, ये पूरा का पूरा एक सेंटेंस का पार्ट, ये पूरा का पूरा एक क्लॉज एक adjective क्लॉज है। क्योंकि हमने डेफिनेशन में पढ़ा था कि adjective केवल शब्द नहीं होता, बल्कि शब्दों के समूह भी हो सकते हैं जो किसी संज्ञा के बारे में कुछ अतिरिक्त सूचना देते हैं। यहां पर जब मैं कहता हूं जो तुम्हारे साथ खेलता है, तो किसके बारे में बताता हूं मैं? अमन के बारे में मैं कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन देता हूं कि हाँ, अमन मेरा भाई है जो तुम्हारे साथ खेलता है, वही लड़का जो तुम्हारे साथ खेलता है, तो एडिशनल इंफॉर्मेशन दी, तो ये एक adjective क्लॉज है। एक और एग्जांपल देखिए, वो राम है जो मुझसे बड़ा है। मैंने बताया वो राम है जो मुझसे बड़ा है, तो जब मैं कहता हूं जो मुझसे बड़ा है, तो मैं किसके बारे में कह रहा हूं? राम के बारे में कह रहा हूं, उसके बारे में कह रहा हूं। ही इज राम, ही वो कौन है? वो राम है वो। लेकिन ही अपने आप में क्या है? एक प्रोनाउन है। इसके बारे में एडिशनल इंफॉर्मेशन देने वाला ये क्लॉज जो मुझसे बड़ा है, ये क्लॉज एक adjective क्लॉज है। मैंने लिखा है हु इज ओल्डर और एल्डर देन आई। ओल्डर और एल्डर क्यों लिखा है? देखिए, अगर वो मेरा सगा भाई है तो, तो वो मेरा एल्डर ब्रदर है, एल्डर है वो मुझसे। अगर वो कोई मान लीजिए मेरा दोस्त है जिसकी उम्र मुझसे ज्यादा है, तो वो मेरे से मेरा एल्डर नहीं है, वो मुझसे ओल्डर है। ये कॉन्सेप्ट आपको adjectives में पढ़ने को मिलेगा आगे वीडियो लेक्चर में। चलिए आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कि adjectives यानी विशेषण, इनकी तीन degrees होती हैं। एक तो नॉर्मल डिग्री है, जो वर्ड्स हैं वो नॉर्मल डिग्री में आते हैं। उसके बाद दो degrees हैं, एक है कंपैरेटिव डिग्री और एक है सुपरलेटिव डिग्री। तो सबसे पहले हम यूज करेंगे ई आर और ई एस टी का, और एक नॉर्मल adjective वर्ड को कंपैरेटिव और सुपरलेटिव degrees में बनाएंगे। एग्जाम्पल्स आपके सामने हैं, देखिए टॉल, टॉल मतलब लंबा, किसी व्यक्ति की विशेषता बताने के लिए यूज किया जा सकता है ये वर्ड। जैसे हम कह सकते हैं राम इज टॉल, किसके बारे में बता रहे हैं? राम के बारे में। राम की विशेषता है कि राम लंबा है। तो ये जो वर्ड है टॉल, ये एक adjective है। टॉल की दो degrees, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव, ई आर लगा दीजिए तो कंपैरेटिव बन जाती है, ई एस टी लगा लीजिए तो सुपरलेटिव बन जाती है। अधिकतर वर्ड्स जो adjectives होते हैं ई आर लगा देने पे कंपैरेटिव डिग्री में चेंज हो जाते हैं। कंपैरेटिव डिग्री मतलब जहां पर कंपेयर किया जाए। जैसे मैं कहूं कि राम श्याम से लंबा है, Ram is taller than Shyam, वो होती है कंपैरेटिव डिग्री। और सुपरलेटिव डिग्री में जब हम कहते हैं कि वो सबसे ज्यादा, जैसे मैं कहूं कि राम सबसे लंबा है, राम इज द टॉलेस्ट, ये बात आगे आप धीरे धीरे समझेंगे। फिलहाल यहां जान लीजिए कुछ ऐसे वर्ड्स आपके सामने हम एग्जाम्पल के तौर पे दे रहे हैं, जैसे शॉर्ट, शॉर्ट का कंपैरेटिव डिग्री है शॉर्टर, सुपरलेटिव डिग्री है शॉर्टेस्ट। इसी तरह से big, small, great, lengthy, long, wide, high, deep, ये सभी वर्ड्स जो आपके सामने आपकी स्लाइड में हैं, ये सभी ऐसे adjective वर्ड्स हैं जिनमें अगर आप ई आर लगा देंगे तो वो कंपैरेटिव डिग्री की तरह यूज होगा। अगर आप ई एस टी लगा देंगे तो उन्हें आप सुपरलेटिव डिग्री की तरह यूज कर सकते हैं। जैसे big, bigger, biggest, small, smaller, smallest, great, greater, greatest, lengthy, lengthier, lengthiest. ये वर्ड्स अक्सर हमने पढ़े हैं, पर कई वर्ड्स हमें नहीं भी पता होते। कई बार हमें ये कॉन्सेप्ट नहीं पता होता कि ई आर और ई एस टी लगाते क्यों हैं, यही नहीं पता होता कई बार कि ये वर्ड हैं क्या। लेकिन आज आपको ये पता है कि ये वर्ड्स adjectives हैं, क्योंकि ये किसी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताने के लिए यूज किए जा रहे हैं या फिर उनके बारे में कुछ अतिरिक्त सूचना दे रहे हैं। देखिए एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को जान लेते हैं। यंग, यंग मतलब उम्र में छोटा, ओल्ड उम्र में बड़ा। अगर कोई आपसे उम्र में छोटा है तो आप कह सकते हैं वो छोटा है, ही इज यंग। वो मुझसे छोटा है, he is younger than me. वो सबसे छोटा है, ही इज द यंगेस्ट। अगर वो उम्र में बड़ा है तो आप ओल्ड, ओल्डर या ओल्डेस्ट का यूज करते हैं। लेकिन यदि वो व्यक्ति आपके रिलेशन में है, जैसे आपका भाई बड़ा है या छोटा है, छोटे के लिए तो आप यंग ही यूज करेंगे, लेकिन बड़े के केस में अगर ब्लड रिलेशन में है तो आप एल्डर और एल्डेस्ट का यूज करते हैं। जैसे आपके बड़े भाई हैं, अभी मैं आपको एग्जाम्पल्स कुछ देता हूं, आप एग्जाम्पल्स के माध्यम से इसे बेहतर समझ पाएंगे। देखिए, अमन मुझसे छोटा है। अमन मेरा भाई हो चाहे अमन मेरा कोई दोस्त हो, अगर मुझसे छोटा है तो यंग का ही यूज करूंगा। Young, Aman is younger to me. मैंने यंगर क्यों कहा? यंगर इसलिए कहा क्योंकि कंपैरेटिव डिग्री का यूज करना पड़ेगा। यहां पर कंपेयर हो रहा है, उम्र का कंपैरिजन किया जा रहा है। एक बात और आप जान लीजिए इंपॉर्टेंट, अभी थोड़ी देर पहले जब मैंने आपके सामने यंगर वर्ड का यूज किया था उस समय मैंने आपको ये नहीं बताया कि यंगर के साथ टू का यूज किया जाता है, लेकिन अब मैं आपको ये बता रहा हूं, ये एक कॉन्सेप्ट है, आपको याद होना चाहिए। जब आप एल्डर या ओल्डर का यूज करें तो उसके आगे यानी उसके बाद then का यूज करिए, T H A N then. ये प्रेपोजिशन हमेशा एल्डर के बाद आता है और यंगर के बाद आने वाला प्रेपोजिशन है to. Aman is younger to me. Pradeep मुझसे बड़े हैं। प्रदीप मेरे बड़े भाई का नाम है, तो चूंकि वो मेरे बड़े भाई हैं, मेरे ब्लड रिलेशन में हैं, इसलिए यहां पर मैं यूज कर रहा हूं elder. Pradeep is elder than I. Ajay मुझसे बड़े हैं। मेरे ऑफिस में एक मेरे दोस्त हैं, उनका नाम है अजय, वो मुझसे उम्र में बड़े हैं। चूंकि वो मेरे ब्लड रिलेशन में नहीं है इसलिए मैं यहां एल्डर नहीं बल्कि ओल्डर का यूज कर रहा हूं। Ajay is older than I. इस तरह से आप धीरे धीरे जैसे जैसे इंग्लिश सीखते जाएंगे, कॉन्सेप्ट्स आपको और ज्यादा क्लियर होते जाएंगे। न्यूज़पेपर्स जब आप पढ़ते हैं, कभी देखते हैं कोई वर्ड जिसमें ई आर लगा है, ई एस टी लगा है, तो इन चीजों को याद करिए, वहां समझने की कोशिश करिए कि क्यों ऐसा हुआ है। एग्जाम्पल देखिए, अमन सबसे छोटा भाई है, Aman is the youngest brother. Pradeep सबसे बड़े भाई हैं, Pradeep is the eldest brother, और वो क्लास में सबसे बड़ा है। देखिए, वो मेरे ब्लड रिलेशन में नहीं है, मैं उसके बारे में बता रहा हूं, बता रहा हूं कि वो क्लास में सबसे बड़ा है। He is the oldest in class. यहां पर मैं एल्डेस्ट नहीं लगा सकता क्योंकि वो मेरे ब्लड रिलेशन में नहीं है। आइए कुछ आगे बढ़ते हैं और एक कॉन्सेप्ट और, न्यू जिसका मतलब होता है नया, न्यूअर न्यूएस्ट, ओल्ड जिसका मतलब है पुराना, ओल्डर ओल्डेस्ट। देखिए ओल्ड का एक मतलब हम पढ़ चुके हैं, उम्र में बड़ा। यहां पर दूसरा एक मीनिंग उसका है पुराना। जैसे हम कहते हैं ना, ये मेरा पेन है जो तुम्हारे पेन से पुराना है, ये मेरा लैपटॉप तुम्हारे लैपटॉप से पुराना है। तो एग्जाम्पल देखिए, my pen is newer than yours, मेरा पेन तुम्हारे वाले पेन से नया है, तुम्हारे पेन से नया है। क्योंकि पेन के बारे में ही बात हो रही है इसलिए your pen कहने की जगह योर्स कह दिया। ये कॉन्सेप्ट पजेसिव प्रोनाउन का कॉन्सेप्ट है जो कि आप प्रोनाउन चैप्टर में पढ़ चुके हैं। अगला एग्जाम्पल है your pen is older than mine, तुम्हारा पेन मेरे पेन से पुराना है। My mobile is the newest और ओल्डेस्ट, अगर न्यूएस्ट कहूँगा तो सबसे नया, ओल्डेस्ट कहूँगा तो सबसे पुराना। अब देखिए, अभी हमने ये जाना था कि कंपैरेटिव डिग्री, डिग्री के लिए ई आर लगा देते हैं और सुपरलेटिव डिग्री के लिए ई एस टी लगा देते हैं, पर कई ऐसे adjective वर्ड्स हैं जिनके साथ ई आर और ई एस टी का कॉन्सेप्ट नहीं चलता। वहाँ पर आपको मोर या मोस्ट का यूज करना पड़ता है। मोर लगा देंगे तो कंपैरेटिव डिग्री, मोस्ट लगा देंगे तो सुपरलेटिव डिग्री। एग्जाम्पल जैसे आपके सामने है एक्टिव। एक्टिव मीन्स फुर्तीला, एक्टिव तेज तर्रार, मोर एक्टिव ज्यादा एक्टिव, मोस्ट एक्टिव सबसे ज्यादा एक्टिव। तो कंपैरेटिव डिग्री के लिए मोर, सुपरलेटिव के लिए मोस्ट। एग्जाम्पल्स आपके सामने हैं beautiful, careful, cheerful, dangerous, difficult, diligent, famous, foolish, harmful, honest, important. ये सभी एग्जाम्पल्स आपके सामने हैं। Beautiful, more beautiful, most beautiful, careful, more careful, most careful, cheerful, more cheerful, most cheerful. इसी तरह से कुछ adjectives ऐसे भी होते हैं जिनके पैटर्न इरेगुलर होते हैं, यानी कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री में ई आर, ई एस टी या मोर या मोस्ट का कॉन्सेप्ट नहीं होता। इन वर्ड्स के जो कंपैरेटिव degrees होती हैं और सुपरलेटिव degrees होती हैं बिल्कुल डिफरेंट पैटर्न में होती हैं, पूरा एक वर्ड ही नया होता है। एग्जाम्पल देखिए, गुड, गुड मतलब अच्छा, या वेल, वेल मतलब भी अच्छा। ये ऐसे adjective वर्ड्स हैं जिनका कंपैरेटिव फॉर्म है बेटर और सुपरलेटिव फॉर्म है बेस्ट। बैड या इल, बैड मींस बुरा, इल मींस बुरा या बीमार। इसका देखिए कंपैरेटिव फॉर्म है वर्स और सुपरलेटिव फॉर्म है वर्स्ट। बिल्कुल डिफरेंट, अलग लगता है। ई आर ई एस टी नहीं है, मोर या मोस्ट यूज नहीं किया गया। अब देखिए मच या मैनी, कई, कई के लिए यूज किया जाता है, ये ज्यादा के लिए। मच का यूज अनकाउंटेबल के साथ, मैनी का यूज काउंटेबल के साथ। काउंटेबल अनकाउंटेबल के बारे में आप पढ़ चुके हैं नाउन चैप्टर में, और इसका एक सेपरेट वीडियो लेक्चर में आपने इसके बारे में जाना। इसका कंपैरेटिव फॉर्म है मोर और सुपरलेटिव फॉर्म है मोस्ट। इसी तरह से लिटिल, लिटिल मींस थोड़ा, कम। इसका कंपैरेटिव फॉर्म है लेस या लेसर और इसका सुपरलेटिव फॉर्म है लीस्ट। तो adjectives के बारे में कुछ बेहद महत्वपूर्ण जानकारियां आपने ली। कुछ सेंटेंसेस हम आपको देते हैं, आप इन सेंटेंसेस में पहचानिए कि adjective क्या है। देखिए सेंटेंस आपके सामने, it is a bright day. It is a day, ये एक दिन है। कैसा दिन है? ब्राइट डे, जबरदस्त चमकीला दिन। एक, एक adjective दे दिया, दिन को एक adjective दे दिया, दिन की एक खूबी के बारे में बताया। तो ये जो वर्ड है ब्राइट, ये क्या है? एक adjective है। Dehradun is a huge city. कैसी सिटी है? Huge city. Dehradun के बारे में देखिए, उसकी क्वालिटी के बारे में बताया गया, बड़ी सिटी है, बड़ा होना उसकी क्वालिटी है। और देहरादून जो ये वर्ड है ये अपने आप में क्या है? ये एक जगह का नाम है, और जगह का नाम क्या होता है? प्रॉपर नाउन। ये बात आपने नाउन वीडियो लेक्चर में समझ लिया है। तो देखिए ह्यूज ये जो वर्ड है ये आपका adjective है। She is a very nice girl, यहां पर adjective क्या है? Nice. They are cute, cute वे प्यारे हैं, प्यारा होना उनकी विशेषता है। क्यूट ये क्या है? Adjective है। They both are sweet, sweet adjective है। I am taller than you, taller, tall का कंपैरेटिव डिग्री है। टॉल अपने आप में एक वर्ड है जिसका मतलब होता है लंबा, ये किसी की विशेषता बताने के लिए यूज किया जाता है और ये एक adjective है। इसी तरह से Avirat is elder than Ayansh, Avirat is elder than Ayansh. ये एल्डर, ये जो वर्ड है किस वर्ड से बना है? ये ओल्ड वर्ड से, उम्र में बड़ा। अविरत अयांश से उम्र में बड़ा है। और इस सेंटेंस को देख के साफ बता सकते हैं कि अविरत और अयांश का एक दूसरे से रिलेशन है, इसीलिए तो अविरत और अयांश के लिए हमने यहां एल्डर का यूज किया। Anjali is my youngest sister, youngest, young ये एक adjective है। My mom is the cutest, cute का सुपरलेटिव फॉर्म क्यूट ये एक adjective है। माय फादर इज ऑनेस्ट, यहां पर ऑनेस्ट adjective है। Binita is a sincere lady, sincere adjective है। Yashi is a naughtier, Yashi is naughtier than all, नॉटी, नॉटी मीन्स शरारती, ये adjective है। डिम्पी भैया इज स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग मीन्स मजबूत, मजबूत होना उनकी विशेषता है। किसके बारे में बात कर रहे हैं? डिम्पी भैया के बारे में। डिम्पी उनका नाम है। नाम क्या है? नाम किसे कहते हैं? संज्ञा होती है। किसी भी व्यक्ति का नाम एक संज्ञा है। कौन सी संज्ञा है? व्यक्तिवाचक संज्ञा, प्रॉपर नाउन। तो नाउन की विशेषता बताने वाला ये वर्ड स्ट्रॉन्ग, ये एक adjective है।